हाय फ्रेंड्स, स्वागत है हमारी रसोई में। तो मैं आज लेकर के आ गई हूँ कैथे की बहुत ही टेस्टी रेसिपी। तो ये कैथे जो है हमारे गांव से आए थे फ्रेंड्स, तो मैंने सोचा इसका अचार बनाऊँ। ये खाने में मुझको बहुत ही पसंद है कैथे का अचार, तो सोचा कि ये रेसिपी आपको भी शेयर करूँ। तो कैथे को मैं अच्छे से तोड़ लेती हूँ और इसका जो बकला है वो निकाल दूँगी तोड़कर। आप किसी भी चीज़ से इसको तोड़ सकते हो, इसका बकला जो है निकाल कर अलग कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने बकला को अलग कर दिया है और मैं चाकू से इसके पीस कट करूँगी। तो आप अपने पसंद से इसके पीस कट कर सकते हो, छोटे बड़े। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट करके बताइए आज की रेसिपी आपको कैसी लगी, पसंद आई या नहीं। आप हमारे तरीके से एक बार अचार बनाकर ज़रूर खाइएगा, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसके साथ आप दो रोटी ज़्यादा भी खा सकते हो और पूड़ी के साथ तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे हमने ली है कुछ मसाले, ली है राई, अजवाइन, मेथी और जीरा और सौंफ। तो सभी मसालों को हम यहाँ पे भूंज लेते हैं। तो चलाते चलाते हम सभी मसालों को अच्छे से भूंज लेंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो पूरी देखना। ये कैथे का अचार है जो आपको बहुत ही सरल तरीके से बनाकर बताएंगे हम। आप हमारे तरीके से बनाएंगे तो ये साल भर ख़राब नहीं होगा और आप आसानी से इसको बना के खा सकते हो। तो सभी मसालों को हमने भूंज लिया है और हम डाल लेंगे खल में और उनको कूटेंगे। यहाँ पे रख दिया है तब तक हमने तेल गरम होने के लिए। ये सरसों का तेल है, इससे हमारा अचार बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे हमने मसालों को कूट लिया है, दरदरा ही कूटा है और हम डाल देंगे जो हमने अचार काट कर रखा था उसमें। और यहाँ पे डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च एक चम्मच। और यहाँ पे हमारा जो तेल है गरम हो गया है अच्छे से, तो इसमें डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इससे हमारे अचार में जो है अच्छा कलर आएगा। और आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और अच्छे से इनको मिक्स कर देंगे हम। तो फ्रेंड्स, ये अचार है जो बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, तो आप हमारे तरीके से ज़रूर बनाइएगा। और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और करीब दो तीन चम्मच हम डालेंगे इसमें नमक। फ्रेंड्स, नमक ज़्यादा ही डालना होता है, नहीं तो हमारा जो अचार है कम नमक के कारण ख़राब हो सकता है, तो नमक ज़्यादा ही डालना पड़ता है। तो अच्छे से हम सभी मसालों को डाल के और अचार को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो अचार है बन के तैयार है और इसका लुक देखिए कितना प्यारा आया है। खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है।
तो आप हमारे तरीके से बनाकर ज़रूर खाइएगा। और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो आप हमारे चैनल से ऐसे ही मत जाइएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो आप देखते रहना, हम हमारे चैनल पे ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहते हैं। तो आप डिब्बे में इसको भर कर रख सकते हो और सालों साल आराम से इसको खा सकते हो, ये ख़राब नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, आप हमारे तरीके से ऐसा अचार ज़रूर बनाइएगा। अगली वीडियो तक राधे राधे आप सभी।